Hello everyone, ITI Bharat skill YouTube channel में दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज जो हमारी क्लास है ITI Fitter second year वाली क्लास है। अगर आपने हमारी प्रीवियस अगर क्लास नहीं देखी है तो ITI Fitter second year के नाम से जो प्लेलिस्ट बनी है आप वहाँ जाकर उन क्लासेस को अच्छे से देख लें। और आज जो हमारा एक नया टॉपिक स्टार्ट हो चुका है जिसका नाम है प्रिवेंटिव मेंटेनेंस। इससे संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है निमी के सारे डिस्कस करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। अगर चैनल पर अगर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और ऑल पर प्रेस कर लेना घंटी को, जिससे कि नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंच सके। और दोस्तों आपका जो कोर्स है लगभग कंप्लीट होने वाला है, आप प्रैक्टिस करें ज़्यादा से ज़्यादा और आपका वन मंथ लगभग आपकी एग्ज़ाम के लिए बचा है, तो अभी से लग जाइए पढ़ाई में। अगर अभी तक पढ़ाई नहीं कर रहे हैं तो आप पढ़ाई में जुट जाइए, ठीक है। तो क्वेश्चन दोस्तों फर्स्ट दे सकते हैं, यहाँ पर दिया गया स्क्रीन पर कि स्नेहन की प्रणाली कौन सी है। जैसे आपके चित्र में दिया गया इस स्नेहन की प्रणाली को बताना है। What is the system of lubrication. तो आप बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन से। सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर चार ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो जो भी स्टूडेंट इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer, यानी क्या होगा हमारा, ये जो चित्र में दिया गया इस जो स्नेहन प्रणाली होती है ये हमारे रिंग ऑयलिंग, क्या हुआ रिंग ऑयलिंग इसका राइट आंसर होगा। तो ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट भी है, कई बार ये प्रीवियस एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, अच्छे से याद कर लेना इसको। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों दिया गया। क्वेश्चन पर पूछा गया है कि स्नेहन के उस गुण का नाम क्या है जो उच्च दबाव और भार सहन कर सकता है। तो आपको उसका नाम बताना, देख सकते हैं चार ऑप्शन दिए गए। यहाँ फर्स्ट दिया गया तेलीयता, ऑप्शन बी हमारा है श्यानता, ऑप्शन सी हमारा फायर पॉइंट, ऑप्शन डी हमारा फ्लैश पॉइंट। तो इसमें से आपको बताना करेक्ट कौन सा होगा। तो सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर चार ऑप्शन में से कौन सा है। तो जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer होगा, यानी कि हमारा क्या होगा श्यानता इसका राइट आंसर होगा। जो श्यानता जो क्या था उच्च दबाव और भार सहन कर सकता है, क्या कहता है सहनता, श्यानता, option number B is right answer होगा। अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा स्क्रीन पर ये रहा, और ये कई बार एग्जाम में प्रीवियस एग्जाम में पूछा है क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, इस तरह से अच्छे से याद कर लेना इसको। इसमें पूछा गया सामान्य प्रयोजन वाली मशीनरी तेल का जो फ्लैश पॉइंट कितना है। तो इसमें फ्लैश पॉइंट पूछा गया, तो देख सकते हैं फ्लैश पॉइंट कितना होना, कितना डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। तो कमेंट करके बताएंगे सभी साथी इसका राइट आंसर चार ऑप्शन से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number A is right answer, यानी कितना होगा हमारा ये 160 डिग्री सेंटीग्रेड होगा। कितना 160 डिग्री जो सेंटीग्रेड दोस्तों होता है ये सामान्य प्रयोजन वाली मशीनरी तेल का क्या होता है फ्लैश पॉइंट होता है। ऑप्शन नंबर ए होगा राइट आंसर है, 160 डिग्री इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अगला हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ चौरानवे नंबर देखना।
और ये भी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें देखिए यहाँ पर दिया इस क्लेंच का क्या नाम है, जैसे आपके सामने क्लेंच दिया गया, इसका आपको नाम बताना है। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन से दिए हैं, इनमें से आपको गेस करके बताना कौन सा राइट आंसर होगा। तो सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर चार ऑप्शन से। तो जो भी साथी इसका अगर right answer option number B करके आएंगे उनका राइट आंसर होगा। इसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, डॉग क्लेंच बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डॉग क्लेंच बोलते हैं। तो option number B is right answer होगा। और ये पिछली एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसलिए आप अच्छे से याद कर लेना इसको। अगला हमारा क्वेश्चन देखिए एक सौ पंचानवे नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में पूछा गया इस स्नेहल प्रणाली का नाम बताना। तो जैसे कि आपको यहाँ चित्र में दिया गया इस स्नेहल प्रणाली का आपको नाम कमेंट करना। तो देख सकते हैं चार प्रणालियाँ दी गई, इसमें से कौन सा राइट होगा, तो ये आपको गेस करके बताना, सभी साथी कमेंट करेंगे। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer होगा, जो आपके चित्र में दी गई है स्नेहल प्रणाली। तो इसका नाम होता है स्प्लेस लुब्रिकेटिंग। क्या होता है, स्प्लेस लुब्रिकेटिंग, इसका करेक्ट आंसर होगा, अच्छे से याद कर लेना। अगला हमारा क्वेश्चन देखिएगा एक सौ छियानवे नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में पूछा गया इस क्लेंच के प्रकार को नाम दें। जैसे कि आपके सामने क्लेंच का प्रकार का चित्र दिया गया, इसका आपको नाम बताना कौन सा है। तो कमेंट करेंगे सभी साथी, बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो बताएं सभी। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is right answer होगा, यानी हमारा क्या होगा, एयर क्लेंच इसका करेक्ट आंसर हो। क्या होगा, एयर क्लेंच। इसको अच्छे से याद करना, ठीक है, एयर क्लेंच होगा। और दोस्तों वीडियो को शेयर करते हैं, अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर अगर पहली बार विजिट करें चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों दिया गया, इसमें दिया गया कि जो दांतेदार चेन ड्राइव का मुख्य लाभ क्या है। जो दांतेदार जो चेन ड्राइव होता है उसका मुख्य यानी कि जो मेन पर्पस के किस पर्पस के लिए लाभ के लिए बनाया जाता है, इसके बारे में पूछा गया। तो आप बताएंगे चार ऑप्शन में से कौन सा राइट होगा। देख सकते हैं ऑप्शन दिए गए आपकी स्क्रीन पर, सभी से पढ़ के बताएं इसमें से करेक्ट कौन सा होगा। तो जो भी साथी का इसका राइट आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी कर रहे हैं उनका राइट आंसर यानी क्या हुआ, शांत और यूनिफॉर्म ड्राइव प्रदान करता है। क्या कहता है, शांत और यूनिफॉर्म ड्राइव प्रदान करता है। कौन, दांतेदार चेन ड्राइव का मुख्य लाभ होता है, ठीक है। Option number B is right answer होगा। अगला क्वेश्चन हमारा एक सौ अंठानवे नंबर देखना, इसमें पूछा है गैर संच जो होता है संक्षारक प्रभाव प्राप्ति के लिए पानी में घुलनशील तेल का अनुपात क्या है। तो आपसे अनुपात पूछा गया, उसका वैल्यू पूछी गई। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन से दिए गए हैं, इसमें से आपको राइट वैल्यू बताना कौन सा होगा। कमेंट करें सभी साथी जितने भी स्टूडेंट वीडियो देख रहे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number D is right answer, यानी कि कितना इसका मान होगा यहाँ देख सकते हैं ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। आप इसको गेस कर लेना और राइट आंसर।
अगला हमारा क्वेश्चन है एक सौ निन्यानवे नंबर क्वेश्चन को देखिएगा, और ये एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट भी है। इसमें पूछा गया इस स्नेहन प्रणाली का नाम क्या है। जो आपके सामने एक चित्र दिया गया इसका आपको नाम बताना है, तो कौन सी प्रणाली है, तो कमेंट करें सभी साथी इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन से। तो जो भी साथी आंसर कर रहे हैं ऑप्शन नंबर बी उनका राइट आंसर। इस प्रणाली को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं स्पेलेस फीड। क्या बोलते हैं, स्प्लेस फीड इसका राइट आंसर होगा। अगला हमारा क्वेश्चन देखना 200 नंबर का क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा गया कि स्नेहन का उपयोग करने का क्या उद्योग उद्देश्य होता है। मतलब स्नेहन होता है यानी लुब्रिकेट करते हैं किसी चीज़ को, तो उसका मेन पर्पस हो, क्या होता है इसके बारे में पूछा गया। तो देख सकते हैं ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन से। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा सभी, तो जल्दी जल्दी बताएं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number A is right answer होगा। यानी क्या होता है, घिसने से रोकें। मतलब कहने का मतलब ये है लुब्रिकेट यानी स्नेहन मतलब होता है किसी चीज़ को घिसने से रोकने के लिए हम क्या करते हैं, स्नेहन करते हैं, मतलब स्नेह करते हैं। जैसे कि मान लिया कोई अगर आपका कोई मशीन का पुर्जा है, वहाँ पर अगर आपको ज़्यादा दिन तक ऑयल डालने वाली व्यवस्था है, अगर अगर ऑयल उस जगह नहीं डालेंगे तो वो क्या उस चीज़ घिसने लगेगी। इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसमें ऑयल प्रॉपर डालना पड़ेगा जिससे कि वो घिसे ना। इसलिए हम क्या करते हैं, स्नेहन का प्रयोग करते हैं, घर्षण ना हो, इसको घर्षण को कम करने के लिए, घिसने को रोकने के लिए स्नेह का उपयोग करते हैं। ठीक है, option number A is right answer होगा। और इसको अच्छे से याद कर लेना, आपके एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। अगला हमारा दोस्तों क्वेश्चन दिया, कम गति वाले गियर को कैसे स्नेहित किया जाता है। जो कम गति वाले जो गियर होते हैं उनको स्नेहित कैसे करते हैं, इसके बारे में पूछा गया। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन से देंगे आपको, इसमें से बताना राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका अगर राइट आंसर करेंगे option number D is right answer, यानी कि हमारा क्या होगा, ऑयल कैन प्रकार या ब्रश के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, कम गति वाले गियर को स्नेहित कर सकते हैं, ठीक है, यानी कि लुब्रिकेट कर सकते हैं। Option number D is right answer होगा। अगला हमारा क्वेश्चन देखिए 202 नंबर क्वेश्चन का, ये भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें पूछा गया कि एक्स के रूप में जो चिन्हित जो भाग प्रतीक है, जैसे कि यहाँ पर जो चिन्हित दिए गए हैं, डायग्राम दिए गए हैं, तो आपको बताना जैसे कि ये वाला जो चिन्ह दिया गया है रेक्टेंगल वाला आयत जैसा जो दिख रहा है, सो आयत जैसा, तो इसका आपको नाम बताना है कौन सा होगा। तो कमेंट करें कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका अगर राइट आंसर करके आएंगे option number C is right answer होगा। यानी कि हम इसको जो चित्र में यहाँ पर जो एक्स से चिन्हित जो भाग है, जो चित्र दिया गया उसका नाम बताना, तो ऑप्शन नंबर सी यानी महीने के, यानी मंथली इसका नाम होगा, मतलब जो डायग्राम इसका नाम क्या होगा, मंथली इसका करेक्ट आंसर होगा।
अगला हमारा क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन में पूछा टूथ टाइप लॉक वाइसर का क्या नाम है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं चित्र में दिया गया टूथ टाइप लॉक वाइसर का नाम क्या है, तो आप बताएंगे कमेंट करके चार ऑप्शन से कौन सा राइट होगा। तो सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर, और जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number B is right answer होगा, यानी कि हमारा क्या होगा, बाहरी प्रकार क्या होगा, बाहरी यानी एक्सटर्नल टाइप प्रकार का जो क्या है टू टाइप लॉक वाइसर है, ठीक है। Option number B is right answer होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, अगला क्वेश्चन हमारा 206 नंबर का देखिएगा। क्वेश्चन में पूछा विक फीड स्नेहन किस प्रणाली के अंतर्गत या कैटेगरीज होता है। तो देख सकते हैं चार ऑप्शंस हैं, आपको बताना है इनमें से राइट कौन सा होगा। आप देख सकते हैं किस कैटेगरी के अंतर्गत होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर करेंगे option number D is right answer, यानी कि हमारा आएगा गुरुत्वाकर्षण फीड, इसका राइट आंसर क्या होगा, ग्रेविटी फीड इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देखिएगा 207 नंबर क्वेश्चन है और ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें दोस्तों देखिएगा यहाँ पर दिया गया है कि रख रखाव जो प्रतीक की फ्रिक्वेंसी क्या है। जैसे कि आपको यहाँ चित्र दिया गया है, जो रख रखाव प्रतीक की फ्रिक्वेंसी क्या है, तो इसकी फ्रिक्वेंसी बताना है। ऑप्शन से दिए गए हैं स्क्रीन पर, तो कमेंट करें सभी। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर करेंगे option number A is right answer, यानी डेली यानी रोज़ रख रखाव प्रतीक की फ्रिक्वेंसी, यानी option number A is right answer होगा। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों देखना, एक 208 नंबर क्वेश्चन दिया गया। क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन से गुण यह बताता है कि स्नेहन का तापमान डालते समय स्वतंत्र रूप से प्रवाह करने में सक्षम है। तो कौन है, जैसे कि तेलीयता है, अग्नि बिंदु है यानी फायर पॉइंट है, या पोर पॉइंट है, या फिर फ्लैश पॉइंट है। तो इसमें से आपको कमेंट करना है कौन सा राइट होगा, तो कमेंट करके बताएंगे सभी साथ इसका राइट आंसर चार ऑप्शन से। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer होगा, यानी हमारा क्या होगा पोर पॉइंट इसका करेक्ट आंसर क्या, पोर पॉइंट इसका राइट आंसर होगा। अगला हमारा क्वेश्चन देखना 209 नंबर का क्वेश्चन है और एग्जाम के लिए भी इम्पोर्टेंट है। इसमें पूछा गया है जो क्लिच का क्या नाम है, जैसे कि आपके सामने क्लिच का चित्र दिया गया, इस क्लिच का आपको नाम बताना है। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन से दिए गए, तो सही क्लिच कौन सा होगा जो डायग्राम में दिया गया, तो गैस करके बताएं सभी। और सभी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप में जरूर शेयर कर दें। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number C is right answer, यानी हमारा क्या हुआ सेंट्रीफ्यूगल क्लिच बोलते हैं इसको, सेंट्रीफ्यूगल क्लिच बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सेंट्रीफ्यूगल जो क्लिच होता है ये जो आपके चित्र में डायग्राम में दिया गया, ठीक है।
अगला हमारा क्वेश्चन देखना 210 नंबर क्वेश्चन है और ये एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट भी है। इसमें दिया गया स्नेहन जो होता है, स्नेहक का उपयोग क्या है, स्नेहक जो होता है इसका उपयोग क्या है, what is the use of lubricate. तो जो लुब्रिकेट है इसका यूज़ बता पूछा गया। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन है और आपके एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर कमेंट करके जल्दी से। तो कमेंट करें सभी साथी इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer होगा, यानी कि हमारा क्या होगा, बेहतरीन यानी बेहतर मशीन दक्षता, मतलब बेहतर मशीन दक्षता को क्या करता है, स्नेहन का उपयोग का मेन जो होता है बेहतर मशीन की दक्षता को बढ़ाता है। Option number B is right answer होगा। तो अगले क्वेश्चन चलता है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों स्क्रीन पर दिया गया, इसमें दिया जो क्लिंच का क्या नाम है। जैसे आपके सामने एक क्लिंच दिया गया है, सॉरी क्लच दिया गया, क्लच है बोलते हैं इसे, क्लच दिया गया, इसका आपको नाम बताना। तो देख सकते हैं इसका नाम कमेंट करेंगे सभी। तो जल्दी से बता, चार क्लच दिए गए हैं ऑप्शन में, तो जो डायग्राम में दिया ये कौन सा है ये आपको बताना। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर करेंगे option number B is right answer है, यानी कि हम इसको बोलते हैं शंकु क्लच बोलते हैं। क्या बोलते हैं, शंकु क्लच इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में दिया है कि एक्स के रूप में चिन्हित जो प्रोकेट का नाम बताना। तो यहाँ देख सकते हैं इस प्रोकेट का आपको नाम बताना। तो इसका नाम सभी साथी कमेंट करेंगे जल्दी से सभी साथी। तो सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर चार ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number C is right answer, यानी हम इसको क्या बोलते हैं, जॉकी इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या जॉकी बोलते हैं, जो आपके सामने एक्स के रूप में चिन्हित भाग है, ठीक है। इसको आप अच्छे से याद कर लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं 214 नंबर क्वेश्चन को देखिएगा। यहाँ पर एक डायग्राम दिया गया, तो इसमें दिया गया एक्स के रूप में चिन्हित जो भाग है इसका नाम बताना। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं एक्स के में चिन्हित जो भाग दिया गया इसको आपको कमेंट करके बताना है कौन सा है। तो सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर दो चार ऑप्शन से कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number D is right answer हो, यानी हम इसको क्या बोलते हैं, सेंट्रीफ्यूगल वेट बोलते हैं। सेंट्रीफ्यूगल वेट इसका राइट आंसर होगा। अगला हमारा क्वेश्चन देखिए 215 नंबर क्वेश्चन दिया गया। क्वेश्चन में पूछा गया स्नेहन जो होता है कि विधि क्या है। जैसे कि आपको यहाँ डायग्राम में दिया गया इस स्नेहन विधि का आपको नाम बताना है। तो ये कौन सी विधि है, तो सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर चार ऑप्शन से कौन सा होगा। तो कमेंट करें सभी साथी इसका राइट आंसर चार ऑप्शन से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number D is right answer, यानी हम इसको बोलते हैं ऑयल गन विधि बोलते हैं। क्या, ऑयल गन विधि बोलते हैं, ठीक है। इसको अच्छे से याद करना, क्या बोलते हैं, ऑयल गन विधि बोलते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन 216 नंबर क्वेश्चन को देखिएगा।
क्वेश्चन में पूछा गया है कि कौन सा जो शीतलक तेल पानी के साथ क्या होता है, इमल इमल्सफाइड, क्या होता है, इमल्सफाइड होता है। तो इसमें से बताना कौन सा होगा चार ऑप्शन से। तो कमेंट करें सभी साथी इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर ए उनका राइट आंसर, यानी कि हमारा क्या होगा, सोल्यू सोल्यूबल तेल इसका राइट आंसर होगा, सोल्यूबल तेल इसका राइट आंसर होगा। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों 217 नंबर क्वेश्चन को देखिएगा, ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें पूछा गया जो सोल्यूबल तेल का रंग कौन सा होता है जिसे पानी से मिलाया जाता है। तो उसका रंग पूछा गया, सोल्यूबल जो तेल होता है उसका रंग कैसा होता है इसके बारे में पूछा गया। तो कमेंट करेंगे सभी साथी इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number is right answer, यानी कि इसका जो रंग कैसा होगा, वाइट यानी सफ़ेद होगा। कैसा होगा, वाइट यानी सफ़ेद होगा। ठीक है, अगला हमारा क्वेश्चन 218 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दोस्तों ये रहा। क्वेश्चन में पूछा गया सामान्य प्रयोजन के स्टील में जो थ्रेडिंग के लिए किस तरल पदार्थ का उपयोग किया जाता है, उस तरल पदार्थ का आपको नाम बताना है। तो सभी साथी कमेंट करेंगे और ये आपके एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट भी है। तो कमेंट करके बताएं चार ऑप्शन में से कौन सा होगा। सभी गेस करा करें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे कमेंट किया करें ऑप्शन को, राइट आंसर को। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करें option number B is right answer, यानी कि हमारा क्या होगा, लार्ड ऑयल। क्या होगा, लार्ड ऑयल इसका राइट आंसर होगा। अगला हमारा क्वेश्चन दोस्तों स्क्रीन पर देखना 219 नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन में पूछा है कम काटने की गति वाले हैवी ड्यूटी मशीन के लिए किस कटिंग तरल का उपयोग किया जाता है। उस कटिंग तरल का जो उपयोग किया था उसका आपको नाम बताना है। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर हैं, इनमें से कमेंट करें कौन सा होगा। तो सभी बताएंगे इसका राइट आंसर चार ऑप्शन में से कौन सा। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर करेंगे option number C is right answer होगा, यानी उसे बोलते हैं वसा युक्त तेल इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा, वसा युक्त तेल इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, इसको अच्छे से याद कर लेना, आपके एग्जाम के लिए ये भी इंपॉर्टेंट है। अगला हमारा क्वेश्चन देखना दोस्तों 220 नंबर क्वेश्चन दिया गया। क्वेश्चन को अच्छे से इसमें पूछा गया जो फ्लेस जो फ्लैट या ओवल, क्या बोलते हैं, ओवल टाइप हेड स्क्रू के साथ किस प्रकार के लॉक वाइजर का उपयोग किया जाता है। एक बार क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूँ। जो फ्लैट या ओवल टाइप हेड स्क्रू के साथ किस प्रकार के लॉक वाइजर का उपयोग किया जाता है, तो आपको उसका नाम बताना है। तो देख सकते हैं चार ऑप्शन से दिए गए, सो सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर चार ऑप्शन में से कौन सा होगा। तो जो भी साथी 220 का आंसर करेंगे हमारा ऑप्शन नंबर जल्दी से कमेंट करें, सी इज राइट आंसर होगा, यानी कि इसका होगा हमारा काउंटर शंख प्रकार। क्या होगा, काउंटर शंख प्रकार इसका राइट आंसर होगा। अगला हमारा क्वेश्चन देखिएगा स्क्रीन पर ये रहा।
क्वेश्चन हमारा दिया गया है, क्वेश्चन में देखिए कि तेल का वह कौन सा जो गुण जो आग को पकड़ता और लगातार चलती रहती है, तो वो कौन सा पॉइंट है आपको बताना। फ्लैश पॉइंट हो गया, फायर पॉइंट हो गया, पावर पॉइंट हो गया या तेलीय दाग हो। इसमें से राइट आंसर कमेंट करना, सभी को जल्दी से कमेंट करके बताएं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer होगा, यानी कि हमारा क्या हो फायर पॉइंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फायर पॉइंट। इसको इससे याद रखना कि आग लगती है तो यानी फायर पॉइंट इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, option number B is right answer होगा। अगला हमारा क्वेश्चन 222 नंबर क्वेश्चन को देखिएगा। क्वेश्चन में पूछा गया तांबा को टर्न करने के लिए किस तरल पदार्थ का उपयोग किया जाता है, उस लिक्विड का आपको नाम बताना। तो सभी साथी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा चार ऑप्शन में से। सभी गेस किया करें और आंसर को कमेंट किया करें। आप जितनी अधिक प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको क्वेश्चंस का आंसर याद होगा। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number C is right answer होगा, यानी हमारे का जो होता है सोल्यूबल ऑयल इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, option number B is correct. अगला हमारा क्वेश्चन है 223 नंबर क्वेश्चन को देखिएगा। क्वेश्चन में पूछा जो हमारा क्या है, ड्राइविंग मोटर में ट्रांसमिशन गियर बॉक्स को जोड़ने हेतु मशीन टूल के लिए किस प्रकार के क्लच का उपयोग किया जाता है, उस क्लच का आपको नाम बताना। तो देख सकते हैं यहाँ पर चार क्लच दिए गए, इसमें करेक्ट बताएंगे कौन सा होगा। तो कमेंट करके बताएं इसका राइट आंसर। तो जो भी साथ इसका राइट आंसर करेंगे option number B is right answer इसका हमारा होगा। मल्टी प्लेट क्लच बोलते हैं। क्या होगा? मल्टी जो क्लच होता है इसका हम यूज़ कहाँ करते हैं? ड्राइविंग मोटर में ट्रांसमिशन गियर बॉक्स को जोड़ने के लिए मशीन टूल में हम किसका उपयोग करते हैं? मल्टी प्लेट क्लच का यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा ये लास्ट क्वेश्चन है और इस टॉपिक का, तो इसका क्वेश्चन दिया आपका, सॉरी तो इसका क्वेश्चन हमारा दिया गया ऑटोमेटिक लेट्स में कौन सा कटिंग ऑयल इस्तेमाल किया जाता है। तो ऑयल कौन सा इस्तेमाल करेंगे जो ऑटोमेटिक लेट्स में, ये आपसे पूछा गया। तो चार ऑप्शन हैं, सभी कमेंट करके बताएंगे इसका राइट आंसर। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करेंगे option number C is right answer, यानी हमारा क्या होगा इसमें होगा कंपाउंडेड या फिर ब्लेंडेड तेल, इसका right answer option number C होगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने स्टडी ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पे ज़रूर शेयर करें। और जो आज हमारा जो टॉपिक था वो पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट डे में हम नए टॉपिक में मिलेंगे और लगभग आपका ये कोर्स कंप्लीट हो चुका है ITI Fitter 2nd year वालों को। अब आपको जितनी मैंने आपको क्लासेस करा रही हूँ उनको आपको करें डेली प्रैक्टिस करें। अभी आपके पास काफ़ी समय है, अगर जितना अधिक प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपका स्कोर बढ़ेगा। ठीक है, और बाकी जो सब्जेक्ट हैं आपके वर्कशॉप कैलकुलेशन के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के जो क्वेश्चंस हैं वो आपको मैं डेली प्रोवाइड करवा दूंगा। और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल भी मैंने क्लास लगभग करवा चुका हूँ कुछ, तो उनको भी आप अच्छे से देख लीजिएगा। तो आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगे, वीडियो को ज़्यादा अपना स्टडी ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप पर जरूर शेयर करें। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।